हलोग फ्रेंज आज मैं आपको मतन करी बनाना सिखाऊंगी जो कि मेरे स्टायल का है तो इसके लिए हमको कड़ाई को अच्छे से गरम कर देंगे कड़ाई को और इसमें हम तेल डालेंगे रेट थोड़ा सा तेल, तेल को अच्छे से गरम हो जाने रीचे, फिर उसमें हम लोग डालेंगे थोड़ा चीनी, क्योंकि चीनी क्या करता है थोड़ा अच्छा कलर देता है आपके ग्रेवी में, अब इसको थोड़ा गरम हो जाने दीचे, अच्छी तरीके से यह उबल रहा है, इसके बाद हम यह अच्छे से हो गया, इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे फ्यास, कटे हुए फ्यास, आप यह मैंने इक फ्यास को पार्ट के डाला है, बड़ा सा, क्यूंकि मैं आदा चलो मतं से बनाएगी, तो इसके लिए आप बड़ा सा एक फ्यास तरीके बड़ा एक बड़ा टो, गोई भी नच्छे आप शालेंगे, पार प्यास थे हमें जोड़ा, क्यूंकि मैंता है, अच्छे प्यास को प्यास ऑख बड़ा टो, इसके प्यास प्यास को भी आइए, विलग बड़ा गई हमाई ड़ास हुए, इसके, बड़ां में दूरा हमाई निया प अब देखिए ये प्यास अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है इतना कलर होने लिजिए तो जादा करने से जल जाएगा ठीक है देन उसके बाद आप जिंजर गार्लिक पेस्ट जिंजर गार्लिक पेस्ट अराउं टो टेबल स्पून कि इसमें डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे खुड़ा इसको पकने देखिए तरोस मिल चला जाएगा देखिए याच्छे से पक्राइग तरोस मिल चलाएगा इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे रैचिटी पावडर आप कितना तीखा खाना क्याते हैं उसे साथ से गानेगे मैंने लगभग 1.5 स्पूम डाला है देन इसके बाद आप थोड़ा सा हल्डी डालिए ज्यादा हल्डी में नहीं डालती हूं बेकोज तेल का स्मेल शुक नहीं लगता अभी आप तेल भी जाला दे सकते हैं मैं फड़ा लोग कम तेल में में कटते हूं ओके यह हो गया देन यूपोट फिर आपस में क्या डालेंगे धनिया पावडर डालेंगे एक टेबल स्पूल देन इसमें अब डालेंगे जीरा पावडर जीरा पावडर थोड़ा मैं वान एंड़ हाफ टीस्पून या टेबल स्पून दालती हूं अच्छी से मिक्स का लीजिए मसाला लगना नहीं सही है तो थोड़ा इसमें हम पानी देते हैं पकने देते हैं यह मसाला अच्छी से भून देया है फिर इसमें हम लोग क्या डालेंगे बारी कटा हुआ कमेटो तमाटर मैंने दो ते तीन तमाटर दे हैं और आप इसको अच्छी से मिक्स का लीजिए लोग लें में कोदा मसाला नहीं जले थोड़ा पानी देखे आप दीजिए तो रॉस मिल्च तिल तमाटर अच्छी से नहीं पक जाते आप इसको पकाते हैं थोड़ा ही थोड़ा पानी देखे एदें थोड़ा इसको यह चोल देख थोड़ा लोग करते हैं पर इसमें हम नमक डालेंगे नाव आप देख सकते हैं कि यह जो मसाला है अच्छी से पक रहा है बस्तिल तमाटर जो है टमाटूस वह अच्छी से मिले नहीं तो इसको थोड़ा और हम अच्छी से पकाते हैं पकाने के बाद अच्छी से वह दब जाए टमाटर के जो इसस है तो हम रोग फिर करेंगे ठीक हैं अल्मोस्ट हो गया है यह मसाला अभी इसमें हमने मतन को डालना है हमको ठीक है मतन को डालना है यह मतन को मैंने दो के अच्छी से रखा है अभी हम इसको कड़ाई में डाल देंगे और अच्छी से हम इसको मिलाएंगे मिलाएंगे सोदप्ध शुदा नमसाला जो है वो पूरा म६चला मिल जाए मकटन के साथ इसको अच्छे से हमें पकाना है थोड़ा हाई करेंगे फ्लेम थोड़ा मीडियम से एंड सो दाट मसाला अच्छे से इसके अंदर जाए अभी देखिए जो मटन है वो अच्छे से हमने उसको पकाया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है अभी क्या करेंगे इसमें हम डालेंगे थोड़ा दही दही डालेंगे और इसको हम अच्छे से दही के साथ मिक्स करेंगे दही दन के दाटने से दम देखिए और भी अच्छा होता है और दोगा च्छा मुझ थोड़ा है अर नोच्छा से दोड़ा हए करेंगे गास काविं और मिक्स करेंगे पक ने दिखिए भापने खाने टोड़ा होता है ठीके सब्सक्राइब करें जाए और यह ठीक से पकें थोड़ी दर हम इसको इसे पकने देंगे यह देखिए यह अच्छे से बॉल हो रहा है पक रहा है अब इसमें हम फाइनली इसको प्रेशर कुषर में टांसफर होने से पहले थोड़ा गरन मसाला पाउदर चुटकी भर जादा में थोड़ा उसकी पर डाल देंगे और पिर अच्छे से खम इसको निक्स करेंगे अच्छे से और इसको पकाएंगे कड़ाई में इसको प्रेशर में डालने से पहने यह अच्छे से और उसका पेस्ट आएगा इसका जो रोव मसाला सब मैल होता है फ्लेवर होता है वह सब चला जाएगा इसमें और पानी मैंने नहीं डाला था वह जगी से पानी निकला हुआ है और यह हो रहा है अच्छे सिर्फ आप इसको पकाएं और इसमें आप काली मीच का पावडर भी डाल सकते हैं यह थोड़ा और इन्हांस्ट टेस्ट देता है तो आपके हिसाब से आपको पिक्षिना दाना है मैं एक चुट्की डाली तो आपको अज़ादा स्पाइसी खाना है तें आप इसमें ज़ादा रेड चिली पावडर डाल सकते हैं कि लेकिन मैं हम लोगे घर में थोड़ा कम खाते हैं इसलिए कम मसाला पेल इतना नहीं खाते हैं तो मैंने उससाब से कम डाला है अब यह अच्छे से पक गया है अभी हम क्या करेंगे इसको प्रेश्युकर में ट्रांसफर करेंगे और थोड़ा पानी देंगे सोदार नीचे का पॉर्शन नहीं लगे और दो हाए सीथी मारें मराएंगे इससे प्रेश्युकर से फिर मीडियम या सीन करके इसको लग भग 20 मिनिट 15-20 मिनिट क्योंकि अच्छे से पकना होगा आप इसमें आलो भी डाल सकते हैं इफ यूवांट आप उसको पकाने के बाद 15-20 मिनिट बद पकाने के बाद आप खोल के प्रेश्युकर फिर अलो डाल सकते फिर और पांच तरस में पांच मिनिट तक आप प इसमें के बाद 15-20 मिनिट में इसको अजञा में अच्छे से नहीं पखा और 10 मिनिट में इसको बिठाओंगी यह दिखिए मेरा मतन करी फाइनली बन के तियार हो गया है मैंने इसमें गार्णिशिंग के लिए थोड़ा एक्स्ट्रा कुछ डाला है जैसे कि मैंने दो अंडा उबाले थे और उसको हाफ हाफ काटके मैंने ऐसे साइड में रखा है और आलू भी डाले है एक जिसको मैंने चार हिसों में काटा है और उसके उपर मैंने धन्या पते से कोरियंदर लिप से मैंने उसको गार्णिश किया है इक टिप्स बताना चाहती हूँ अगर आपको चीनी फ्लेवर थोड़ा मीठा अच्छा नहीं लगता तो फिर आप इनिशली मैंने जो यह थोड़ा चीनी डाला था वो आप मत डाले बाकी प्रसीचेंड में कीचिए बहुत से ही लगेगा चीनी डालने से वो इतना मीठा भी नहीं होता फिर भी आपको अगर बिल्कुल भी पसनी थोड़ा सा हलका सा भी मीठा टेस हलका सा भी तो आप मत डाले जो इस तरह से आप इस मतन रसीपी को बनाएं घर पे और एंजोई कीचिए तब तक हम नया वीडियो बनाएंग और श प्रसक्राइब धन्किए